लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें हुआ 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 है जाने दो अपनी गाड़िया है मेरे प्यारे भाईयों तुम्हें भारत से अपना हक चीनना है तुम लोग मस्लूम हो मजबूर नहीं इस आज़ादी की चंग के लिए तुम्हें हत्यार उठाना होगा खून बाहाना होगा हम त्यार हैं हम तुम्हारी इस चंग में हारताना से मदद करेंगे अत्यार सप्लाई करेंगे ट्राइनिंग देंगे सिर्फ एक बात दियाद रखना हर भारत वासी तुम्हारा दुश्मन है आज साथी सिंदबाद आज साथी सिंदबाद कि हमारे उन हत्यारों के कंसाइनमेंट का क्या हुआ जो हमारे गयर मुल्की दोस्त हमें बेजने वाले थे कंसाइनमेंट आ गया है लेकिन इतना असला हम रखेंगे कहां भारत में कोई निया ठीकाना बनाया है हां यह गाउं है धनकपुर हमारे बॉडर के एक दम नजदी इसे शेहर से जोडने के लिए सिर्फ एक पुल है गाउंवाले सूरे ढलते ही इस पुल को बंद कर देते हैं हम रात में बड़ी आसानी से धनकपुर में असला जमा कर सकते हैं और दिन में हमारे आदमी इस असले को भारत के कौने कौने में पहला सकते हैं इस बार हमें भारत को बर्बाद करने के लिए एटम बॉम मिल गया धनकपुर खुदा करे के मुहाबत में वो मकाम आए मेरे लगों पे हमेशा सनम का नाम आए मेरे लगों पे हमेशा सनम का नाम आए कुदा करे कोई मिटा नाम सके दिल के इस पसानी को करूं मैं याद तुझे भूल के जमाने को उठे जो मेरे नजर तेरा ही सलाम आए मेरे लगों पे हमेशा सनम का नाम आए मेरे लगों पे हमेशा सनम का नाम आए कुदा करे अरे मुन्ना करो का है तेक आवरों वहां क्या खड़ा है वापस जाने का इरा दा है क्या मैं यहां वापस जाने के लिए नहीं आया हूं कि अधा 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 कि इसे हम पिऊंगा लीजे सर मेरे पास पुरा पैकेट है सर बैठिये न आपकी तारीफ हमारी तारीफ जितनी कम करो उतनी जादा है हमारा नाम है बलवन कुसिन हा हम पटना का रहने वाला हूं पिछले पंदरा साल से मेजर खान के अंदर काम कर रहा हूं और अभी तक पक्का ब्रहमचारी हूं मतलब आपने अभी तक शादी नहीं कि सर अरे अभी तो हमसे चालिस का हूं जब पचास का हो जाऊंगा ना तब साधी करूंगा सर हां तब तो आप अपना एड्रेस मुझे जरूर दे देना आपके पड़ोस का मकान मैं खरीद लूँगा हे हे क्यों जी अंधे हो दिखाई नहीं ते दर सनम से तक रागए अब बैल की तरह गर्दन क्यों हुला रहे हो हम क्या पूछरे सुनाई नहीं देता सनम तु हट मैं बात करता हूं ये सीज़े सीज़े नहीं मानेगा रहने दे जटकू रहने दे तो गुस्ता मत कर पॉजी स्कूल के लगते हैं पहली गलती हैं माफ कर देते हैं अगर दुबारा हम से टकर आया ना तो तू इंसे टकरा जाना हम बीच में कुछने बोलेंगे हां अब जाओ जी देख के रहें टूकू टूकू सारे देश में की यही जगह मिलती हैं पॉज्यों को जमा होने के लिए पोईस मेरे बारे में तुम लोगों ने सुना हुगा कि मैं बहुत सक्त इंसान हूँ अपने स्टूड़न्स को उनके गलतियों पर सक्त सजा देता हूँ यहां के कुछ अपने काईदे कानून है चिने तोडने वालों को मैं कभी माफ नहीं कर सकता हूँ आज से तुम लोगों की ट्रेनिंग शुरू होती है और मैं चाहता हूँ कि यह ट्रेनिंग तुम लोग पूरी मेहनत और इमानदार इसे करो जिंदगी में इस लाइक बनो कि दुनिया तुम्हें सर उठा कर देख सके कौरव तुमने अपने आप से कुछ वायदे किये हैं उन्हें हमेशा याद रखना मैंने फैसला कर लिया है सर मुझे जिंदगी में बहुत कुछ करना है यह सारा इलाका हमारा है यहां पर तुम लोग कहीं भी जा सकते हो मगर पुल के उस पार एक गाउं है धनकपर वहां क किसी भी फौजी क्या शेहरी को जाने के लिए अजासत नहीं है समझें यह क्या टेंचन है यार आखों को ठंडक तो वहीं मिलेगी यहां तो अंदे हो जाएंगे यस सर क्या वह गाउं हमारे देश की सीमा के उस पार है नहीं है तो हमारे देश के अंदर अगर वहां की कि लड़की क्या बात है करेंगे मेरे साथ क्या करेंगे मेजर साथ मुन्ना के साथ पता नहीं पर जो भी करेंगे अच्छा नहीं करेंगे नहीं सार इसे मत काटिये साथ मुन्ना क्या हुआ ठीक तो है ना कुछ बताना क्या क्या मेजर साथ ने सब कुछ काट दिया सब कुछ हाँ यह देखो अधाशना तेरे शहत का जवाब नहीं दूसरों के शहत से कितना ज्यादा मिठा होता है अरे जाओ जी तारीफ करने के जगा कुछ ठीक ठीक पैसे देदिया करो लाला जी पूरे हफते की मिनत के बाद एक मत की जमावते हां अरे हां बाबा यह ले यह अच्छा है कितने का है तेरा मांगा छेना अजुर ले जांस न है ओ यार हिंदी में बोल कुछ तो समझ पड़े कितने का है यह तामज भनुना कजी देना सक्छा ओई सिद्दे सिद्देव चुटकू वो देख वही फॉजी विचारा कुंगा है कुछ बात करी ने सकता और कल सुब हमने नजाने क्या कुछ नहीं कहरा ला उसे तुमेर यस्त करना तीस रुपए देया लो दो सो रुपए पहले बोलना था ना यार सनम एक काम करेंगे अपने मामाजी से बात करें इतने बड़े वैद है कोई ना कोई इलाज तो होगा उनके बात संसार में ऐसी कोई बिमारी नहीं पैदा हुई जिसका इलाज मरगट लाल बैत के पास नहों समझा विहारी यह पत्तिया ले निहार मुझ से चबाकर इसका रफ पी जाना भगवान ने चाहा तो खत्म हो जाएगा कौन मैं हाँ नहीं तेरा यह दर्द इन पत्तियों से कि मूरट यह पत्तिया नहीं संजीवनी है संजीवनी तू मुझे कोई मामूली बैश समस्ता है क्या मैं रोगी का मूझ देखे बिना उससे कूछ पूछे बिना सिर्फ नारी पकड़ के बता सकता हूँ उसे क्या रोग है अब देख यह बच्चा है न है इससे पूछे बिन मैं अभी बता सकता हूँ इस से क्या भी मारी अपनी नाडी पकड़वाना आडी यह लो आजीब नाडी सुखी सुकी सी पतली पतली सी मुर्धे से भी मुर्धा इसके तो नबजी नहीं चल रहे यह क्या पकड़वा दिया तुने तुम नहीं दुगा था मुझे नारी बगड़वाने कर लो नहीं नारी नबज नफ़क्र पमाजी तुनि फटो यह दिन आरी सब और और उम इलाज बताओ तुझे क्या हो गया ओओ मामा जी हमें कुछ नही सकता कौन कप्तान पुल के उस पार जो सिपाई आते है ना वहीं बढ़ने आया है बचारा पुल के उस पार तब भेटा मैं उसका इलाज नहीं कर सकता हूँ सनम तो मच्छितर जानती हो कि हमारे गाउं का कोई भी आदमी किसी परदेशी से कोई तालूक नहीं रखता क्यों परदेशी कोई इंसान नहीं होते है क्या तो इसे क्या जित कर रही है यह मुआ इसी दवा बना ही नहीं सकता जिससे कोई गुंगा बोल सके मैं नहीं बना सकता यह दवा होती बहुत कड़वी है 15 नीम के जाड और 10 किलो करेला दोनों को मिला के अच्छी तरह पकाया जाता है तब जाके मुश्किल से एक चमज दवा तियार होती इतनी कड़वी होती है कि तुम उसके चिंता मत को रो ममा जी बगर उस बचारी के आवास तो आजाएगी न तो आए देगा बस तुम जल्दी से दवा बना दो हम उसे कैसे पिला देंगे हां पुरा पीजाओ पुरा पीजाओ अपाँ कुप्तान जी बोले शराव जंगली इडियट गवार कहीं की वाह आवाज आते ही कितने मीठे मीठे शक बोल रहे हो तुम अरे तुम गूंगे थे तभी ठीक थे हां अरे मैं गूंगा नहीं हूं बोल सकता हूं बच्पन से अरे जाओ जी जब बोल सकते थे तो उसे बात क्यों नहीं किया हम से बात क्या खाक करता एक बार बोलना शुरू करती हो तो दूसरे का बोलने का मौका देती हो क्या पता नहीं इस पागल लड़की ने क्या पिला दिया मुझे बस बस बहुत डाटली है हमें चुटको चुटको देखा चुटको भालाईका ता जमाना नहीं नहीं रहा अरे हम तो समझे थे कि तुम सनम के पैर चुओगे एहसान मानोगे कहोगे सनम तुम्हें तो हमारी सिंदगी ही बदल डाली यह सब तो कुछ नहीं उल्टा लगे हमें भला बुरा कहने मगर हाँ एक बात कह देते हैं हम आज के बात सनम को तुम अपने चेहरा भी मत दिखाना समझे अरे हम तो उसे गुंगा समझ के उसका इलाज करने गए थे मगर वो वो बोला वो बोला कि हमारी बोलती बंद कर दी गाम अले सच कहते हैं यह शेहरी लोग एहसान फरामोश होते हैं अब तू समभल के रहना सनम वो बदला लेने के लिए कहीं से भी कभी भी हमला कर सकता है अब जुटको जल्दी से मामाची को कवर करते सानम का घाम धमाम हो गया रे हां अकरी वक्त आगया रही मारा गंगा जल्बी लियाओं अरे जल्दी कर इस देखो तुम्हें कुछ नहीं हुआ है मामुली खराष है मामुली खराष इतनी जोर से हड्डे तूटनी की आवाज आई कि मेरे कांदे पर्दे मी पड़ गए और तुम कहते को मामुली खराष है वो आवाज मटकी तूटने की थी मतकी तोटने की हमारी मतकी तोटना ली हम lentकी हम इस्यादि कता करने की थी continue हापना इसे बार में ब्यान बेच पाए गए Congressman ही हम mesa kep आशेड के अजब हैं अरे देखो अरे हमारे देखो शांत हो उदशाब कम का यारू दुक्सान अब देको 50 रुपे हमारे शहत के हुए है और 10 रुपे हिसमत की के जो तुमने तोड़ना ली 50 और 10 कितने होते हैं साट रुपे होते हैं ये लो ठीक है हिसाब बराबर अब जाओ जी मैं तो तुझे बहुत भोली समझता था मगर वा क्या बेको बनाया तुने कप्तान जी को क्या मतलब इस मटकी में तो सहीद था ही नी सहीद तो हम जमा करने जा रहे थे और तुने खाली मटकी के साट रुपे ले लिए अरे हाँ इसका मतलब पचास रुपे हमें जादा ले ल कि अब हमें ये रुपे किसी भी हालत में उन्हें लोटाने होंगे मैं तुझे अपने मकान से निकालने वाड़ा हूं क्यों लाला हूं इसलिए कि तुने साथ साल से मेरे मकान का कराया नहीं दिया मकान कौन सा मकान ये जमीन ये चारदयवारी च्छत को तुमकान कहता है बिल्कुल हाँ एक मिनट अरे तुने मेरा दूख क्यों भेंद दिया मकीटी इसमें मर जाता तू तुम्हें तेरी छट पे रहा नहीं इस चारदावारी से चिपक के रहा बिलकुल नहीं जमीन पे रहा ना और जमीन तो भगवान की है अब तू यह थाबित कर दे कि यह जमीन भगवान से खरीदी है तो मैं तुझे किराय दे दूगा जमीन भगवान से कैसे खरी सख़टाओं है यह घमरी सारे के सारे मर मंटक्रल मर करते दी कि अध साहरे नहीं मर जा एप झाहते किते जा रहा है तु अरे बीवी मेरी है मुझे बुला रही है तो तु जना यार मैं समझी तुलें आप घॉम्हें मुझे बुला रहा तू तु करो काल बाबा कि इंदोस्तान जाने डे यां बालग किसे रही है ट्रेंग शुरू कि हा बाबा अर डेडी, डेडी कैसे, आफी जाना शुरू किया उन्हों नौ नई बाबा, उस दिन के बाद आज तक मैंने उनके चेरे पर हसी नी दखी इमत रख बिटा, मारिक ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा, वो सारी जखमों को बर देगा चुटकू, चार दिन हो गए, कप्तान जी अपनी स्कूल से बहार नहीं आये और मुसीबत तो यह है कि कोई दूसरा उनकी स्कूल के अंदर जा ही नहीं सकता अब हमारे समझ में तो यह नहीं आता कि उनके ये पचास रुपए हम लोटाएं कैसे कप्तान जी तो हमारे बारे में यहीं सोचते होंगे ना कि सनम बहुत बेमान है सनम अगर वो तुम्हें बेमान कहें तो मैं उनका सर फोड़ दानुआ चुटकू, तू ही कोई रासा बता ना जिसे हम उनके यह रुपए लोटा सके सनम, बार के लोग तो अंदर नहीं जा सकती लेकिन कप्तान लोग तो अंदर जा सकते ना क्या मतलब? अरे सनम वो अपने धूबी काका है न इस खुल के सारे कप्तान वे कपड़ वह यह तो दोते हुनीं उन मेंसे तुम्हें पिलो, तो तुम भी कप्टान जिसे लोगेगी, भी तुम अंदर जा सकती हो लेफ्ट टार गान सब अबाउं टार अबाउं टार कप्टान जी आउने लड़की की आवाज कप्टान जी लड़की कहा है लड़की, लड़की कहा है सर यही है, हमने अभी अभी अपने कानों से उसका आवाज सुना हूँ लड़की यहां कहां से आ सकती है सर यही तो हम भी जानना चाहता हूँ मगर लड़की यहां जरूर आई है वरना पंद्रा साल बाद इस जगा पर हमारे कानों से एक लड़की की आवाज कैसे का अरे जवान हम खुद ही इतना परेशान हो और तुम हमें लड़की लड़की कौन लड़की वही लड़की जिसे हम खुद देखाऊंगा हम उसे जरू ढून निकालोंगा कप्दां जी क्या करें मेरे गाल को चुप रहों ने तो गड़बर हो जाएगी लड़की है जरूर अरे जवान यह क्या कर रहे हो दाड़ी बनाने का यह कौन सा तरीका है रेजर उल्टा पकड़े हो ला हमें दो हम तुम्हें दाड़ी बनाना सिखाता हूं जवान तुम्हारी चम्री कितनी मुलायम है सर क्या है आप कितनी अच्छी दाड़ी बनाते हैं पहले हाचाम थे क्या शराब काम के समय हमें डिस्टर्ब नहीं करना जवान यह इतनी जल्दी मुच्छे कहां से लगाई लगाई नहीं सर उगाई समझें वही लड़की हो और मुच्छे लगाकर हमें बेवकूफ बना रही हो पलवंद यह क्या हो रहा है देखिये न सर यह मेरी मुच्छे कीच रहे है नहीं सर यह एक लड़की है मुच्छ लगाकर हमारे कैम में घुचाई है वाट रबिश यह लड़की नजर आ रहा है यह दिनेश है दिनेश तुम यहां क्या आई हो देखो देखो रुठोमत तुम्हें सर्रम की कसम तुमसे जरूरी काम है में देखो तुम प्लीज यहां से जाओ रखाला कर मिलूँगा जाओ अब आ रहे हो तुम कितनी देर से निजार कर रहे हैं हम तुम्हारा बोलो अब क्या चाहिए तुम्हें अरे जाओ जी चाहिए कुछ नहीं हम तो लॉटाने आया है तुम्हारे यह पचास रुपे अच्छा तो हिसाब किताब समझ में आ गया तुम्हारे अरे हिसाब किताब तो बहुत अच्छा जानती है सरम गाव के सारी लड़के में सबसे ज़्यदा पड़ी लिखी है दूजी, दूजी पास है, दूजी हाँ कप्तान जी, आप मुस्कराते हों कितने अच्छे लगते हो, आप हमेशे मुस्कराते हैं क्यों नहीं इनसान उतना ही मुस्क्रा सकता है जितना उसकी तक्दीर में लिखा होता है जानती हो सनम, आज तक तो मुझे कैसी लगती थी? बिल्कुल अपने मामा जी के कड़वे काड़े की तरह लेकिन आज पहली बार अपने शहद जैसी मीठी लग रही हो तुम मगर हमारा शहद कैसा है? तुम्हें कैसे बता? तुमने तो कभी हमारा शहद चेखाई नहीं अब बताओ, कैसा है? बहुत मीठा है, मगर उससे भी ज्यादा मीठी तुम हो सनम जाओ जी क्वा जी क्वा जाओ तुम्हें लिए क्वा बताम क्वा लग पसंसी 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 पसंखा की कहे दो पसंसी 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 पसंखा की कहे दो पसंसी जजी अगना उताओ इया अपनी सबसी ऐसे कैसे भला मुस्कुराता रहूं तुम शरारत करो मैं मनाता रहूं ऐसे कैसे भला मुस्कुराता रहूं तुम शरारत करो मैं मनाता रहूं तुम शरारत करो मैं मनाता रहूं पसंसी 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 पसंखा की कहे दो पसंसी तभी अगना रुठो गया आने सबसी पसंसी फे अगना लुठो नहीं तुम पसंसे पसंसी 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 हो गई ये खता कितने भाले हो ना मुझे खापता मुझ से अजारे हो गई ये खता इतने भाले हो तुम ना मुझे खापता इतने भाले हो तुम ना मुझे खापता कसम से कसम से कसम से कसम खापी मैं बोलू कसम से कशम से, कसम से कसम खापी मैं बोलू कसम से कभी अब न रोठोंगा अपने सनम से कभी अब न रोठोंगा अपने सनम से अब बच गया बच गया है इस दोर में दवाई नहीं लड़ीं चाहिए साइड इफैक्ट हो जाता है कर रात मेरे भी सर में बहुत दर्द हुआ हुं मैं द्वाई वाई नहीं लिया फिर बीवी के पास गया उसको बोला तरमें तेल लगा दे मेरे तेल लगा या और अपनी गोद में लिटा कर प्यार से मारिश वारिश की मैं सो गया ओ जी सरकार एक घंटे के बाद जब मैं उठा मेरा सरदर्द गाइब क्या बात करता है अरे बिल्कुल सच बता रहा हूं अरे अरे ओ खार इत्थे कि इत्थे जा रहा है अंदर तेरे घर में तिरे भी घर में है न अरे बीवी है तो तुझे से क्या मैं सोचना तो थोड़ा सब्सक्राइब करवा लेता है तुम मेरे भी दर खार पहले मेरा घर ले लिया अब क्या मेरी बीवी भी लेगा अच्छा फिर दवाई ले लेता हूं वह अजीब खार से पाला पड़ा है एक तो दवाई बताओ उपर से बीवी को लेना मारता है आंद मेरे देली के पास भी नहीं आणा गया ओ कि लगता पत्हर मारके अपना सर फोड़ लू अपना सर फोड़ क्या फैला दर थोड़ी जायेगा दर मेरे दर देख चिला कोई होर रहा है मतला गिर गया अंगारा भाईया, आज मंडी में भी कर्फू लग गया है, कॉलेज बंद हो गया हमारी पढ़ाई का क्या होगा सिर्फ पढ़ाई से कभी तारीक नहीं बनती है कौमों को तारीक नहीं मिलती है ये किताबे छोड़ो, अब वक्त हत्यार उठाने का है, यही आजादी का रास्ता है अंगारा भाई, आज राज जनरल हत्यार लेकर आ रहा है आओ जनरल साब, आओ, सीमा पार करते हुए आपको, यह आपके आदमियों को को तकलिफ तो नहीं हुई नहीं हम भारा यह देख, कैसी है? यह तो नहीं किसम की लगती है ऐसी गन सर्फ तुम्हारी मिलिटरी के पास है इसी से तुम्हारी आजादी का सपना पूरा होगा लेकिन कब, कब होगा मेरा धनक पूरा आजाद? बहुत जल्द मुझे उस दिन का इंतिजार है जब इन हत्यारों के जर्ये तुम्हारे देश में एक ऐसी आख लगी होगी जिससे हार शहर हार कार चल रहा होगा मौत का सन्नाटा होगा जारो दराफ उसके बाद तुम लोग बुल तोड़के अपनी आजादी का एलान करोगे कि अगरा तो मुझे नहीं मार सकता है अगरे बच्पन का प्यारा दोस्त हूं कोई प्यारा दोस्त नहीं मुझे सबसे प्यारा है मेरा गाहों और उसकी आजादी और उस आजादी के बीच में दोस्तों क्या अगर मेरा सक का भाई भी आ जाए ना तो मैं उससे भी जिन्दा नहीं छोड़ूँगा नहीं छोड़ूँगा मैं उससे जिन्दा दाता, समझने की कोशिश किजिए, ये गन हमें नदी किनारे मिली है, हमारा मुखविर जो हमें खबरे दिया करता था, वो लापता है, हमें शक्क है कि उसे मार दिया गया है ये गन इस बात का सबूत है कि सीमा पार के दुश्मन न सिर्फ आपके गाउं में हत्यार जमा कर रहे हैं, बलकि आपके गाउं के नौजवानों को गुमरा करके देश का दुश्मन बना रहे हैं मैं जानता हूं ये खेल आप लोग इसलिए खेल रहे हैं ताके हमारे गाओं में पुलिस चोकी बनाई जा सके और फिर दीरे दीरे सारे हिंदुस्तानी वहा कर बस जाएं। लेकर में जासाब मैं ये किसी कीमत पर होने नहीं दूँगा। मैं इस इलाके का लीडर हूँ और अगर आपनी मेरी मर्जी के खिलाफ कोई भी कदब उठाने की कोशिश की तो मैं इस बात को दिल्ली तक ले जाऊँगा। सब्सक्राइब मेजे साथ मुझे पूरा यकीन है कि जनरल का भाई शेरा यहां मौझूद है। और शेरा की मौझूदगी इस बात की गवाई है कि एक बहुत बड़ा तुफान आने वाला है। जनरल मेरे भाई, कैसा है तू। खुदी देखलो, दुश्मनों की जमीन का अनाज कितना रास आ रहा है मुझे। तेरी बहुत बखर रहती है शेरा। कोच नहीं होगा जनरल, जब तक इस देश के तुकड़े तुकड़े न हो जाए। जब तक दनकपूर आजाद ना हो जाए। ना मैं मरूँगा, ना ही मैं दुश्मनों के हाथ लगूँगा। ये बताओ आगे क्या करना है। मैंने असले का बहुत बड़ा स्टॉक इगठा किया है। परमगारा वो सब सामान उनके पार तुमारे पास लेएगा। इस बार वो सामान इस देश के कोने कोने तक पहुंचाना है। देख खान। आज कल तुझे थोड़ी सी टेंसन है। सनी की दिशा ठीक नहीं है। लेकिन एक साल बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। अरे तेरा राजियोग आएगा। उन्नती उन्नती होगी सारे दुख दर दूर हो जाएंगे। थन भी बहुत आएगा। चलो एक साल तक इंदार करते हैं। अरे भाई मेरे पैसे। आप तो पैसे भी लेते हैं। कितने पैसे। आप देखने के सवा पांच रुपय। सवा पांच रूपय। बस, इस महीं गए की दोर पे। आजकल तो सवा पांच रुपय नहीं लेता है। ने-ने साब, आपको एक से रुपय दूँगा। दे दो, दे दो. आप ए चुटकू देखरे बबाबा ये खान ने क्या खिला दिया दस रून से कब हो गया है ये लो इसमें दवाए पीलो गोड़े का जमाल गोटा है पेर साप हो जाएगा अब बेजा गोड़े के दवार मैं प्यों कोई और दवार आप ऐसे मत कर ऐसे मत कर कमस कम एक चाहे तो पिला दे एक चाह कपके लिए मेरी जान खा रहा है तू छुटकू ये क्या ले क्या ख़़ा तू गामा पर्वन कुस्की में जाने हो ले गामा पर्वन कुनी है हां इनकी ताकत की दवा है इसे खायके आदमी के शरी में ताकत आती है अजा ये मैं पीलू तो दिलादा ना इसको पिलादा इसको पिलादू पिलादा ना ये लो तन्यवाद तन्यवाद ये खान ये ये ले मैं चलता हूं ये चुटकू ये क्या बिलादी तुने इसको पोड़ी की जुलाब की दवाए अब दो सास तक हमारे खेतों में खाक की जुरूत नहीं पड़ेंगी ये दीमबर खेतों में बटा रहेगा और कल मर्गडलाल वेद के गर ये पतियां ले इन्हें घास की तरह चबा जाना अच्छा भईया मर्गड मैं तो चला भगवान तेरा भला करे जियो तीशी जी वैसे तो हम जानते हैं कि ब्राम्हन से पैसे मंगना पाप है मगर जाओ जी अपनी दरफ से कुछ पैसे दे ही दिया करो अरे बेटी ब्राम्ह मैं तेरा हाथ देख सकता हूँ ला देखू तेरी किसमत में क्या लिखा है चलो ऐसे जुगादर पैसे बेटा सनम तेरी हाथ के रेखा है बता रहे कि तुझे किसी से प्रेम हो गया है प्रेम हाँ और वो भी किसी परदेशी से अरे जो जी अरे जोतिश चाहा कहे रहा तू प्रेम परदेशी भूल गया है तू यहाँ अंदुस्तानियों को परदेशी कहा जाता तू अपने गाउं का कानून नहीं जानता क्या तुझे पता है न हमारे गाउं का कोई भी आद्बी किसी परदेशी से कोई तालुक क्यों नहीं रख सकता हमारे गाउं की किसी भी लड़की की डोली बोलके उस पार नगभी गई है न कभी जाएगी अगर यह मजाग है भाग घंदा मजाग किया तो दें कि आइनदा मजाग में भी ऐसी बात नहीं करना यह मजाग नहीं है मरगट यह वो सच्चाई है जो सनम की हाथ के रेखा बन गई है हाई सनम इस तरह धर्पन में अपने आपको मत देख आज तो तो इतनी प्यारी लग रही है कि कहीं तुझे तेरी ही नजल न लग जाए सच सनम तु पहले भी हर पुरण मसी की रात को चांद का टुकड़ा लगती थी मगर आज तो पुरण मसी का पुरा चांद ही फिका पड़ जाएगा तेरी सामनी धार यह सनम आज अगर आसमन से उतर कर कोई राजकुमार भी आ जाये ना तो तुझे देखकर अपना दिल खो बैठेगा अरे जाओ जी भला सनम को कौन राजकुमार देखने आएगा अगर हाँ आज देवी मा उस राजकुमार को भीज़ दे जिसे सनम देखा जाती है तो सनम के एश्विंगार काम आ जाएगा ये गाओं में ढोलताशी के बज़ रहे हैं किसी की शादी है क्या बबु आज पुरन मासी की रात है ना सिरफ आज ही की रात गाओं की लड़कियों को पुलकेस पार रहनी की जाजत है सो देवी मा की पूजा करके जसन मनाती है कर दो कर दो कर दोज़ जाज है दख दख दिल तर घब राओं सजना जब जब तुछ देखु शर्माओं सजना दख दख दिल तर घब राओं सजना जब जब तुछ देखु शर्माओं सजना ऐसे कैसे भला तुछ से बताओं सजना घक घक तिल कर घब राओं सजना जब जब तुझे देखू शर्माओं सजना ऐसे कैसे भला तुझे उसे बताओं सजना तिर बिनने जीना तुझे बिला है तुझे लिछ बिला है कभी कुछ बोले ना बड़ा शर्मीला है तुरंग रंगलीला है तुझे लिछ बिला है कभी कुछ बोले ना बड़ा शर्मीला है तेरी सास महकाओं तेरी सपनों में आओं तुझे रूठे तो मैं तुझे को मनाओं सजना तेरी बिन नहीं जीनो तुझे बिला है मेरे तक्दीर है तुझे तस्वीर है तुझे भी कुछ देखा है मेरी तकदीर है तू, हसी तस्वीर है तू, खाप जो दिखा है, उसके तावीर है तू तिर निल में चुराओं, तिरा होश में उडाओं, तिर सोई धड़कन को जगाओं सजना तिर बिन नई जीना, तिर बिन नई जीना, तिर बिन नई जीना घख घख दिल कर घब राओं सजना, जब जब तुछ देखू शर्माओं सजना घख घख दिल कर घब राओं सजना, जब जब तुछ देखू शर्माओं सजना एस कैसे भला तुछ से बताओं सजना तिर बिन नई जीना, तिर बिन नई जीना मेरी जख जब भी, तुछे मालूम नहीं, तु अफी तक है हसी, ओए खाण, ओए फ्याजा ने ने यार, तु चिड़ता, मैं तरसे बात नी करता ओए ने चिड़ूगा ने तु चिड़ता यार ओए इस बार नहीं चुड़ूँगा तू बैट जा ओए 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 आज मैं बहुत खोश हूँ बहुत खोश हूँ पता है कल मैं शहर अपनी बीवी के साथ गया था सरहर देखने ओजी उदर तो कुमाली कुमाल हो गया बहादरी की मिसाल कायम हो गई मेरा सरू उचा हो गया पूछ क्यों आरे पूछ क्यों आचल क्यों होई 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 मेरी बीवी ने शेर को गले लगा लिया तो इसमें कॉंसी बड़ी बात है यह कम तो मैं भी कर सकता हूं ओ जी खार तू शेर को गले लगा सकता है शेर को नहीं बीवी को गले लगा सकता हूं फिर मैं ह तुने बुलाया था मैं तो आया नहीं था फिर उपर जिछिड़ता भी है तो इस शेर को गले लगा के देख पता हाँ चलेगा कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि वसीम ये सर्थ तुम्हारे बीस में से सिर्फ ज्यारे निशाने ठीक लगे तुम्हें और प्रैक्टिस की जरूरत है तु कारव अभी हमारे कप्तान जी का नमबर है कारव कहा देख रहे हो ध्यान का है तुम्हारा लगता है हमारे कप्तान जी बुरी तरह रही हैं । कंहीं है और मारे कंहीं कृकिं जी अच्छाइब नहीं चुटकु ॥ा स्था कफ्टान जी कैसे हार सकते अब देख थो संपनते के अउछ के घुलाल चुटकू, जैसे कप्तान जी बंदू का घोड़ा दबाए न, तू हमें छू ले न, बस लगता है तुम्हें फारिंग की काफी प्राक्टिस की है, गुड, आम प्राउड फू अज ये तो पता चला कि तुम भी कभी-कभी मंदिर आते हो अना हम तो तुम्हें नास्ते की समझते थे, मैं आज मंदिर नी आता तो कब आता, आखिर मैंने निशानेबाजी का इम्तियान पास किया है, जिंदकी में पहली बार काम्याभी ना मुस्करा कर मेरी तरफ देखा है, इसलिए मैं भगवान का शुक्रियादा करने चला है, भग क्यों? क्यों? अरे जाओ जी, वो सारी मटकया तो हम नहीं तोड़ी थी, अपनी इस गुलेल से. क्या? हाँ, पहले के दो निशाने तो तुम्हारे चूक गए थे ना, इसलिए जैसे तुम अपने बंदूग चलाते हम अपने गुलेल चलाते. क्या हो कप्तान जी? यह तुम क्यों समस्ती है के में जिन्दगी में कुछ कर नहीं सकता? ऐसी बात निये कप्तान जी. अगर हम तुमारी मदद न करते ति हार जाते. हार ही जाता न, मरत तो नहीं जाता. कप्तान जी। ऐसे बातें मत कहो हम च्रोसे जिम्हें हारत केंसे दола काल कि अभर प्यार कर से बहुत करते हम तुमसे यह हैं अगर inneży ऐसे की नजर से लिकिन आगर हमारी मुलाकातों ने हसी मजाहित में तुम्हारे दिल में मेरे लिए ये प्यार की जगह बना दी है, तो उस प्यार को अपने दिल से निकाल कर भेंग दो, इसलिए के जो चीज मिलनी सकती ही उसकी आज़ो करना ही बिखार है। मेरी सिंदगी में प्यार के लिए कोई जगा नहीं है, सनम, कोई जगा नहीं है। कुछ दिनों से सनम को क्या हो गया अरे चुटकू क्या हो गया तुझे तब यह तो ठीक है अरे यह रोग तो जवानी में लगता है वो भी किसी से प्यार होने के बाद चुटकू इस उमर में तुझे यह प्यार का रोग कैसे लग गया क्यार इसका हिलाज किया है कम चकम यह तो बताए कि प्रेम रोग बड़ाा खतरनाक रोग होता हैि इसका इलाज तो सिर्फ उस्सी के पास होता है जिससे इंसान को प्रेम हो वरना यह ऐसी जान लेवा बीमारी है कि इसका इलाज तो किसी वैद के पास भी नहीं होता सनम मुझे पता है तुझे क्या हो गया है तुझे कफदान जी से प्रेम हो गया है हाँ चुटकू ए सनम तुरो मत तुरो तो वे बिल्कुल अच्छी ने लगती हमें भी कुछ अच्छा ने लगता कफदान जी के बिना सब सुना सुना लगता है तुझे पता है चुटकू वोपने सात्यों के साथ चार दिनों के लिए ऐसे दूर पर्फ में जा रहे हैं उन्हें देगे बिना हम मर जाएंगे जुटकू हमर जाएंगे भूत इका करो चुटकू हम लोग जहां जा रहा हूं वहां भूत होता है हां तुम्हारे हाथ में तो 11 उंगलिया ना तुम्हें तो कभी नहीं छोड़ेंगे 11 नहीं नहीं हमारी तो 10 यह उंगलिया है 10 का है 11 गिनो यह लो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस अब उल्टा गिनो दस नो आठ साथ छे चे और पांच 11 छे पांच 11 अरे हां छुटकू छुटकू हमरी तो 11 उंगलिया है अब अगर हमें भूते पकड़ लिया तो आम क्या करोगा तुम क्या करोगे जो कुछ करना भूती करेगा यहां दाच मारेगा और तुम्हारा सारा खुन भार आएगा इतने अच्छे मोटे ताजी आदमियों तीन चा सनम भूत भगाओ मन तुम जानती है जानती तो है मगर क्यों हमें वहां अपने साथ कुछ मजदूर लड़कियों को लेखर जाना है तुम किसी तरह सनम को भी हमारे साथ वहां भेज़तो हमारे चार बच जाएगी प्लीज को अच्छा टो इस पुर्वडर के पास जाना था जट ते रे कि तो ने मुझसे पहले क्यों नहीं कहा सामान बंग मैं तुझे फुलवा के पास चोड़ के आता हूं हाँ आप भी कमाल करते हूं, आप छोणने जाएंगे सनम को, दो दिन में दो चार सो मरीज उपर पहुंच जाएंगे, सनम कोई बच्ची है, वो खुच चले जाएंगे, बस तक तो महीं भी ठाक हूंगा न, अरे सनम तु खड़ी की है, चंजली से सामन बान, देर हो गई तो बस न अरे यहां तो ठंड भी वहुए थंडी है ओर यार यहां तो चारों तरफ बरफ ये जमीन क तो नामो志न नहीं है, अरे यहां रहेंगे कहां, रहने का इंतिजाम हमने नीचे गाऊ में किया है मगर ट्रेनिंग हम यहां करेंगे, कारफ ये सार वो बस से दो थीं टेंट ले आओ ओके सार चलो बॉइस कम आउन हरी अप सुनो जरा वो टेंट देना तुम तुम्हें आने की क्या जरूरत थी जरूरत तो इस समीन पर आसमान की भी नहीं कप्तान जी मगर देखे हैं लाग्ति हैं अपनी मजबोरी मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूं सनुम में फोरी तो में पर जाथे में वैसे ही मर जाते हैं, इसलिए चले हैं हम यहां, और हाँ, चुटको से वादा करके आये हैं, कि तुम्हारे दिल पर हम अपना नाम लिख करें ही वापस जाएंगे हाए रब्बा, कमर तूट गई काम करते करते सच कहूं चाची, यहां तुम्हारी कमर तूटी है, वहाँ चाचा का दिल तूटा होगा, जिने छोड़कर तुम यहां आई हो हाँ, पावले होगे होंगे मेरे बिना, इस उम्र में एक दिन भी दूर रहूं तो आफ़त आ जाती है, चार दिनों में क्या हाल होगा रब जाने, होना क्या है चाची, चार दिन बद रास्ते पर कपड़े फाड़ते हुए मिलेंगे, तु अपने वाले की सोच, वो तुझे बस में चड़ाते वे कितना खुश था, मुए के आसों में भी खुशी थी ए छोड़ी, तु क्या अपने हातों में अपने होने वाले की शकल ढूण रही है हाई रब्बा, तु सबेरे से इतनी मेहनत कर रही है कि छालों के मारे तेरे हाथों की रेखा तक मिट गई मिटने दो चाची, तकदीर बदलने ही तो आया है मिया ए, ना तु काम से ना शकल से मजदूर लगती है आखर तुझे कौन से मजबूरी खीच लाई है यहां दिल के हाथो मजबूर हो क्या है मिया एक पथर दिल पिमना नाम इसना है मिग अरे ओ नालाइको, जल्दी करो, जल्दी करो अगर ग्राउंड में देर से पहुँचे तो तुम लोगों के सासात मिजर साब हमारा भी कोट पासल करतेंगे अबे ओ मंजीत, इका कर रहा है ना रहो सर, नहाने का इकाउन तरीका है सर, यह अकेला ही क्या, हम सब भी इसी तरह नहाने की सोच रहें सर पानी बहुत ठंडा है सर अबे नालायक हम लोग फोजी है ठंडा और गरम हमारे लिए कोई माहिने नहीं रखता इतना ठंडा है हम देखता हूँ क्या हो सर, आपकी उंगलिया तेड़ी क्यों गई? जवान यह तेड़ी नहीं है ठंड के बारे अकड़ गई है का हुआ अगवरो, तुम्हारी भी उंगलिया अकड़ गई का? अकड़ नहीं गई सर, चल गई, पानी बहुत गरम है गरम है? हाँ यह क्या चक्कर है? हमें यहाँ पीने के लिए चाय तक गरम नहीं मिलती और इसे नहाने के लिए गरम पानी मिल रहा है बहुत हाँ अरे यार मेरे तो भी तो कपड़ भिस्त्री नहीं हुए अरे यार यह क्या? गौरफ के तो कपड़ भिस्त्री की हुए गौरफ तुने यह कपड़ कभिस्त्री की है? अरे गौरव तेरे तो जूते भी साफ हैं कब किया तुने यह सब कुछ पता नहीं यार मैं तो तुम लोग के साथ ही ना रहा था तू माने या ना माने मुझे तो लगता है तेरे पीछे कोई भूत नहीं पड़ गई है जो तेरे सारे काम कर रही है शाराप इमेडियेट यहा सुबह सुबह नहीं पी यह तो रात में पीची उसका असर है सुस्री अभी तो कुत्री नहीं बल्वंथ आज रात तुम इसके साथ रहो और नजर रखो देखो कि यह शराब न पीने पाए वाँ भाईया वाँ हम पर पहड़ा लगाया के खुद गटा-गट पिये जाये हो चेटाप मेजर साब ने काया के हम तुमपर नजर रखूँ यह ने काया कि हम ना पियूँ शंदे तो जाता हूं अच्छा सो जाता हूं अरे ये ग्लास खाली किसे हो गया कई कोई भूत तो नहीं है अरे भूत भाई वो अंदर है उदर सोया हुआ हो यहां पे जगा हुआ हो ग्या बात है सर इतने भर्फ में आपको पसीने क्यों चुट रहे है भूत भाई लगता है यँ आवे कोई भूत प्रेथ है भूत प्रेथ तो इनसानों का वहम होता है सर भूत प्रेथ नाम की कोई चीज इस दुनिया में है ही नहीं अ अब मुझे देखे मैं भूत अडारता हूँ अब जाईये सोजाईए ठेरो ठेरो जवान ठेरो सुनो यहलो ये लो प्यो प्यो देखो देखो जवान ऐसा जुलम ना करो हमें यू अकेला छोड़कर ना जाओ आज रात हमारे तंबू में ही सो जाओ ना प्लीज लगता है शराब के बिना नीन नहीं आएगी मैं शराब का बनुबस करके आता हूं आओ आओ आजाओ आजाओ आओ आओ सो गया कम बखात तुम यहीं थेरो सर्ट यह आप क्या कर रहे हैं अपनी जान बचाने की तयारी अगर भूता है तो हम उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा गोली मार दूंगा यह क्या हो गया है शम्षेर सिंग शम्षेर सिंग भूत्रेट की जगा हमने इंसान की चान ले ली अपने यह बहुर्ची को मार दिया हुगे सर यह आप क्या कर रहे हैं अब हम पकड़ा जाओंगा कटल के जुर्म में आवे फास ही हो जाएगी देखिए जो होना था सो हो गया मेरे सिवा आपको कटल करते हुए और किसी ने नहीं देखा हम दोनों बाहर जाकर कपड़ा ले आते हैं और इस लाश को लपेट कर जाड़ियों में फेक देते हैं सुबा तक तो कोई जानवर खाही लेगा अरे इसे कौन सा जानवर खाएगा कोई न कोई बदनसीब तो खाही लेगा ना आओ चमशेर सेंग तु जिन्दा था तब भी बोज था मर गया तब भी बोज है मुझे तो तरस आता उस जानवर पर तुझे गाएगा अरे उसका बर्श तवह हो जाएगा आच अच तार आए लाश को तो इस्दो इसकी कम से कम अल्विदा तो खेल से मेरा तंबो किना है जवान लाश को तो हमने फेक दिया लेकिन वो बार्ची के भूत बनकर अपकी मौत का बदला लेदे तो नहीं आगा ना हमसे पूट बन गया बख्वास कर रहे हो सर कहां वहां देखो वहां तो कोई भी नहीं अरे जब हमने देखा तो वही पर था चलो आओ हम तुभी दिखाता हूं अओ सर ये सब आपका वहम है वहम नहीं है अरे ग्यारा अमलिया होती ना तुमारी कुछ नहीं होता है सर मैं दर तो भूट से सर कहां गए अच्छा मुझे अकिला चोड़कर खुद सोने चले गए मैं अभी सोने जाता हूं लो सर तो आप यहां सो रहे हैं मैंने कहा था ना सर कि अब तो बावर्ची मर चुगा है तो उसका भूत यहां कैसे आजगता है जवान यह सर हम तो यहां खड़ा हूं यह कॉन सोया है जिससे तुम बात कर रहे हो तो मैं आपी से तो बात कि है अब यहां अब यहां बता दो यह बावर्ची का भूत है बावर्ची मर चुका है अरे नहीं भाई मा जिन्दा हूं मर नहीं हूं अगर तुम मरे नहीं तो भूत बनके हमें क्यों ड़ना रहते हैं का अ कि कर cinco बालाजकि कर 20 किह उन्म कि हुआ है कि माजकि किwy मिजग ओटने अल् क Frankly माजकि खिरू Len चिए मुझी कि भी कि बाल वार माम कि व Colonel कोड़ो ध्यान कहा तुम्हारा अगर तुम्हें गलती की तो मैं तुम्हें सब सदा दूँगा क्यों तुम्हें यह सबजी पसंद नहीं आई यह तुम्हारा घर नहीं कैम्प है और यहां सब एक जैसा खाना खाएंगे समझे जौँ पूखे प्यासे मां शाम तो खड़े आओ को बना मूव सनम चलब तुभी खाना खाले नहीं तुम खालो हमें भोग नहीं है कुछ जी देखो हमें डाटना चाहा तो डाट लो मगर हमारा गुस्सा खाने पर मत निकालो कि देखो सनम आज मेरे अंदर एक आग लगी हुई है कि मैं जो कुछ कहना चाहता हूं शाद नहीं कहाँ लेकर एक पात अच्छी तरह समझ लो अगर तुम मेरे पीछे इसी तरह पढ़ी रही तो मैं वहां कभी नहीं पहुंच पाऊंगा जा मुझे पहुंचना है मेरे मकसद में तुम एक रुकावट हो मेरे दिल में तुमारे लिए प्यार कभी नहीं जागेगा और आज के बाद मेरे होटो में तुमारा नाम तक नहीं आएगा वहाँ आगे गवरा मेरी मौबबट का प्यगान ये देख मेरे जिल्दान ना मुझे आज चिठी लिखिया वह भी मुझे मुझे मौबबट करती है मुखब उसे खुद लिखा ये देख अरे क्या देख यार वो तो खुदा की तुछ पर महरवानी हो गई वना तेरी शक्कल देख तुछ से कौन मुखबत कर सकते जो भी हो लड़की ने हां कर दी ना तो इसी खुशी में हो जाए नाज गाना रक्स में है सारा जहां जूम मेरे दिल जरा मस्ती में हम है यहां जूम मेरे दिल जरा हो न कभी कोई जुदा जूम मेरे दिल जरा आज महरबान खुदा जूम मेरे दिल जरा रक्स में है सारा जहां जूम मेरे दिल जरा खुदा करे के मुहाबत में वो मकाम आए कुदा करे के मुहाबत में वो मकाम आए सिरे लगों पे कुमेशा सरतना आए सिरे लगों पे कुमेशा सरतना आए कुमेशन आए मेरी तरहों से मेरा जी तु इंतजार करे मेरी तरह से मेरा जी तु इंतजार करे मैं जितना चाहूं तुझे तु भी उतना प्यार करे मेरा है तु तिरी सासे ये पयाब आए तेरे लबों पे हमेशा सनर करना आए सेरे लबों पे हमेशा सनर करना आए आए सनर करे तु आए आए मेरी दुआ भी हो शामिल तेरी मुरादों में मेरी दुआ भी हो शामिल तेरी मुरादों में खयाल बन के समा जाओ तेरी आदों में तेरी नजर में मेरा जलबा सुब हो शाम आए तेरे लबों पे हमेशा सनर करना आए तेरे लबों पे हमेशा सनर करना आए खुदा करे के मुखत में दो मकाम आए तेरे लबों पे हमेशा सनर करना आए तेरे लबों पे हमेशा सनर करना आए पुला करे तेरे लबों गरव कैम्प का कुछ समान खतम हो गया है बाजार जाकर समान ले आओ यह सर और हाँ तुम इस इस इलाके में नए हो यहां के किसी रहने वाले कुछ साथ ले जाओ सर जी यह डिपार्टमेंट हम रहा है किसको किसके साथ कब और कहां भेजना है इसमें हम बहुत एक्सपर्ट हूँ सनाम कही बाबुजी सनाम तुम गरव के साथ बाजार चली जाओ ए बाबु सुनो चुन्नी दे दू चुन्नी देखो हर रंग की है सतरंगी भी है गोरी है ना तेरी बीवी इस पर खूब जचेगी बीवी यह मेरी बीवी नहीं है अरे नहीं है तो यह चुन्नी पहनने के बाद हो जाएगी नहीं चाहिए मुझे तुम्हारी यह चुन्री ठीक है आज मत ले मगर कल तु इस चुन्नी को लेने के लिए मुझको धूनता हूँ आएगा अरे गॉडर साथ कहां जा रहा हो ऊपर आगे तुफान का खत्रा है आगे जाना मना है तुम भी यहीं रुख जाओ अरे इधर उदर क्या देख रहे हो हमने बिस्तर लगा दिया है सो जाओ अरे तुम यहां सोगी तो और कहां सोएंगे अरे बिस्तर हमने लगाया है हम क्या बाहर जंगल में सोएंगे शर्मानी चाहिए तुम्हें एक पराय मर्द के साथ सोने की बात कर रही हो कौन पराया तुम हरे तुमको थम कब से अपना मान चुके हैं पी आखिर तुम चाहती क्या हो हम दुसर तुम्हें चाहते हैं कप्तान जी मगर मैं तुम्हें नहीं चाहता क्यूSe क्यू नहीं जातें हमारे आंखों में देख तुम्हें इसद नहीं आता हमारे दिल की धड्कन सुनके बताओ क्या और थाठकन तब अप्रा नाम सुनाई नहीं देता क magnet अचान शिया जिन्दगी थी हमारी तुमसे नजरी क्या मिले हम कहीं कि नहीं रहे हैं घर परिवाल भुलाबटे गाउगी रस में तोड़ डाली और तुम कि असाई ने सब्सक्रामा रहा है कि अ यौत में हम प्रतूर में है कि मेरा आपकी मेरी शो कुंघ आदि अचरी जीटियर में आपके एज बिच्राबंगा राव कुछ प्रदधा acontecer कि यह वह रहा है यह सब मालकिन देखें न हर रोज किसी ना किसी का लंच या टिफिन बग चोड़ी हो जाता है और यह घट्या हरकत इसके सिवा कोई नहीं कर सकता आप देख लिजिए शकल से चोड लगता है मालकिन मैं गरीब आदमी हूं और गरीब आदमी या तो शकल से फ सुनो यह क्या कर रहे हो अले क्या कर रहा हूं तुम्हारा दिया हुआ उबलावा ठकावा खाना खा रहा हूं हद हो गई बेशर्मी की मालिक हो कर स्टाफ का खाना चुरा कर खा रहे हो कि चुराकर नहीं खा रहा था मैंने सोचा था कि मैं खा लूँगा उसके बाद सबको बता दूँगा लेकिन डॉक्ट्रों ने आपको ये सब खाने से मना किया है ना डॉक्ट्रों का क्या है अपना धंदा चलाने के लिए वो सबको भूखा ही मार दें शाब आपके चक्कर मैं पिट गया ना तु फिगर मत कर सॉरी अब तु ज्यादा नहीं पिटने वाला इनका जुल्म जादा दिन तक नहीं चल सकता कल कर दंडन से मेरा ही हीरो वापस आ रहा है क्या भयार मेरा बीटा नरेन आ रहा है मेरा हीरो आ रहा है हूँ आपको बहुत याद काया आपको बहुत आपको करता था डाइड नारेन तुझे लेने सिर्फ तेरे डाडी नहीं मा और भाई भी आये हैं ओ मा जी ते रहा है भाई है अरे डाइड क्या हूँ आपको आप उल्टे क्यों लटके हैं थोड़ी दिर में बजट आने वाला है देखना इस टीवी को क्या हो गया उल्टा दिखाई अरे आप ऐसा क्यों करते हैं डाइड ऐसे टीवी को अभी ठीक कर देता हूं तुम्हें टीवी बनाना आता है डाइड ऐसा कौन सा काम है जो मैं नहीं जानता है ठीक अलो 500 रुपे 500 रुपे किस चीज के लिए सोच लीजे डाइड थोड़ी देर में बजट आता होगा बज यह तो पाचास का है अरे सो यार तो पाचास की बाद हुई थी अचा ठीक है एक दो तीन चार दस हेलो भाई चीटिंग वैसे हिसाब में स्कूल कॉलेज में हमेशा फेल होता रहा है लेकिन पैसों के मामले एक दिम पक्का है यह लीजे डाइड यह सीधा होगा आपका पजिट देखने के बाद किसी टीवी मकाने को बुला कर इसे रिपैर करवा लीजे बहिमान चीटर मुझसे बहिमानी करके मेरे 500 रुपे चीन लिए तूने डैड यह दिमाग की कमाई है बहिमानी की नहीं अच्छा चलता हो ने एक जमाने मेरे भी ऐसे बाल थे चलता था त तो दिखाऊंगा शाम को शाम को शाम को जल्दी आना क्यारम कहलेंगे विस्की विद लॉट ओफ आई तेड जी आपको डॉक्टर साहब ने शराग पिने के लिए मना किया है चुप इसलिए तो ऐसे बिताओं ता कि किसी को पता ना चले चल जाए ऐसे जा जा अभी तक आया नहीं आज तब तक नहीं सूँगा जब तक हीरो नहीं आ जाता भाईया भाईया टैडी बहुत नारा कर रहा है क्या करूं दोस्तों ने नहीं छोड़ा मुझे एक काम करो अपने कमरे में जाकर सोचाओ यह लो अपना नाइच सूट क्या कर दोस्तों हाऊता। कर दो कर दो पगीरा डैडी भाईया को आईना सबज रहे हैं इससे पहले की लफड़ा होए तुम मेरे कमरे से आईना ले आ और प्सकता मेरे मालाव तुम में अप्से हुआ है जे जे वी जे जिए diff ही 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 थैंक यू, ओके डाइट जदर इछालो, तु जाएगा कहीं ये तुब जाएगा ये क्या कर रहे है आप आएने पर गुस्टा क्यों निकाल रहे है आएना नहीं है, हीरो है लेकिन डाइट भाईया कैसे हो सकते है भाईया तो कबसे आकर अपने कमरे में सो रहा है क्या बात है दाज तू तू घर कब आया मैं तो शाम को भर आ गया था थक गया था इसलिए सो गया क्यों डाज ने ने कुछ ने तक तक बोले में कुछ ज्यादा ही विस्की डाल दी थी तुम लोग क्या हो सो जाओ गुड़ नाइट गुड़ मॉनिंग गुड़ मॉनिंग यह रोट गया हाँ एक्सराइज करने की तयारी कर रहा है एक्सराइज ट्रेनर वेट बड़ा थांक यू यह क्या ओलंपिक में जाने के तयारी कर रहा हूं तुम तो जानके अभी तक हमारे देश ने ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में कोई मेडल नहीं जीता इसलिए राश्पती ने खुद मुझसे परसनली रिक्वेस्स की है कि मैं ओलंपिक में जाओं और देश की इसद को लेकिन डाइड इतना वजन 600 किलो वजन जवानी में इससे भी वजनी बोरियां मैंने अपनी पीट पला दी है यह वजन तो कुछ भी नहीं है मेरे बच्चे लेकिन डाइड चुप चाहां वहां खड़े रहो और देखो वर्ल्ड चैंपिन कैसे बना जाता है विटमिन्स प्लीज आज बस आदा किलास विटमिन्स फिर खोई बात में एक्सराइज भी कम की है गौरव यह अचानक डैड़ी बिजनेसमैन से ही मैन कैसे हो गए अरे बात सुन अगीरा यह सब चक्कर क्या है मैं घरेब जरूर हूं लेकिन नमक हराम नहीं मैं अपने मालिक के साथ आप लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं असल में यह सारा वजन नकली है लकडी है लोहे का रंग लगाया हूँ है छेसो किलो नहीं पाच किलो है अच्छा तू जा अब डाइड को असली वेट से असली एक्सेसाइज कर रहाते हैं आप लोग जाओ मिस्टर यूनिवर्स हम दोनों भी आथ के साथ ट्रेनिंग करना चाते हैं क्योंकि हम यह चाते हैं क्या आपकी काम्यावी के पीछे हम दोनों का भी हाथ हूँ इप इंसेस्ट ओके नो प्राब्लम मासू बचाओ बचाओ क्या बढ़ाओ हाँ डैट कह रहे है और फ़सल बढ़ाओ बचाओ बचाओ चल त्यार को एक्क्साइस कर रहे है भाईया को जलने की भू आ रही है डैट चलिए उठे अरे डैट यह क्या हुआ आप तो चैंपियन से चाइड बन गए चलो मैं आपको रूम तक छोड़ देता हूँ डैट अब क्यों लगता हूँ न में तरह बड़ा भाई यह तो मैंने सजना सवरना बन कर दिया था कि तू भीकाना पड़ जाए वरना बच्चे ऐसा कोई काम नहीं जो तू कर सकता है और मैं नहीं कर सकता अच्छा अच्छा कै खन्गी नहीं कर सकते है अच्छा अधा अच्छा बाल ही कंगी करने है ना चाहिए आओ आप बोल बात है डाड क्या हुआ प्रीस हो जाए आपकी गड़ी मेरी जीप अरे तेरी जीप के लिए तो मेरी पुरानी मोटर साइकल ही काफी है कौन सी वो खटारा काटारा उसी मोटर साइकल बैठकर मैंने अपना सेल्समेन का काम शु क्या कहते थे एरो प्लेइन अगर आप यह कहेंगे कि आपकी मोटर साइकल उड़ती भी थी तो क्या मैं मान लूँगा यह तो बेटा वक्त बताएगा है जी वो मोटर साइकल निकालना दरा उसे पेट्रोल है न क्यूं आग लगानी है आग नहीं बच्चे रेस लगानी है अगर नरेन के आते ही उनका बच्चपन लॉट आता है इसलिए कि उन्होंने कभी बच्चपन में बच्चपन देखा ही नहीं जिसों में दूसरे बच्चे खिलोनों से खेला करते थे तेरे डाड़ी रेलवे स्टेशन पर सामान उठाया करते थे उनके अंदर का वो जो घरीबी के बोश तले दब कर कहीं मर गया था नरेन के आते ही जिन्दा हो जाता है अब तू ही बता कैसे माना करूँ क्यों बेजिए शाटकट बारता है वो नो एंट्री का बोल्ड नहीं देखा क्या अरे देखा देखा मगर मुझे बहुत जल्दी है यह चाता लगा कर किसी बराद में जा रहा है क्या चल लाइसन्स देखा लाइसन्स वो तो मेरे ड्राइवर के पास है ड्राइवर तूने मर्सेडेज कार्ण का ड्रायवर भी रखा है अरे ड्राइवर मोटर साइकल गुर्क नहीं है ड्राइवर मेरी मर्सिडीस कार का है मर्सिडीस कार वो फो ललंबा वाला घाली जो पचासować में आता है आहाँ वह कार है तेरे पास कि तो आपने आपको क्या समझता है सेट यश्पाल आनंद अरह मैं समझता नहीं मैं हूं सेट यश्पाल आनंद यार लगता है साला प्येला है चाले पुली स्टेशन अरे टेबल पर सोने का इरादा है क्या चल सीदे ख़लाओ अबल्दार क्या किया इसने साहब इसने चार गुना किये हैं पहला बिना लेसंस के खटारा गाड़ी चलाना दूसरा नो इंट्री में घुच जाना तीसरा यह पीला है चौथा और सबसे बड़ा गुना यह अपने आपको सेट यश्पाल आनंद समझता है क्या सेट यश्पा यश्पाल आनंद इस शहर का सबसे बड़ा आदमी है उसके घर में जो नौकर होंगे वह भी तेरे से अच्छे दिखते होंगे खबरदार यो मैं सब बत्तमीजी की तुम नी जानते मैं क्या कर सकता हूं अच्छा लगता है किसी छोटे-मोटे MLA को भी जानता है हावलदार यह सर तुम नहीं तुम ट्रेफिक का है हावलदार अंद डाल अंद डाल इसको एक मिनट आपको चला जाओंगा सेथ यश्पाल आनंद मवाली ए किश यूर में पकड़ा गया पाकिट मारा क्या नो एंट्री में हाई डैड हाई मैं इमानी से रेज जीतना चाहता था आप उमानदारी से रेज जीतने के लिए खुझे थे-चुप कर आपये सोच किहां से निकलेंगे कैसे तैड मैंने वकील साब को फोन कर दिया है वो आते ही होंगे नरेन बाबा यश्पाल सेट आप यहां हवलात में यश्पाल सेट क्या सचमुच यश्पाल है हां और आप ने बंद कर दिया अबे हवलदार जल्दी दर्वादा खोल यह सचमुच के सेट है अब तैड थैंक यू अब हर्ट माफ करना सेट जी मैंने आपको पहचाना नहीं पैसे इंस्पेक्टर यह बात दिल्ली थक भी जा सकती है मगर इसमें गलती तो आप ही कि थी न दिल्ली तक वहीं बात जाती है जिसमें गलती आपनी होती है लेकिन सेट जी आप इतना बड़ा आदमी होकर यह थर्ड क्लास गुंडा लोग का माफ़का क्यों पहनता और फिर खटारा गारी में पकड़ा गया बात कुछ समझ में नह अच्छन कट अच्छन हो रागर मतलब रेश भी हाथ से गई ही रो मैं भी तेरा बाप हूं बेटे ऐसे चीतने नहीं दूंगा हुँजद है मजीत गया, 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 मज चोरी छुपे भी नहीं, आकेले में भी नहीं और पेन में छुपा कर भी नहीं डैड, आपकी जिन्दगी मेरे लिए बहुत किल्थी है, अगर आपको कुछ हो गया डैड, तो फिर मेरा क्या होगा? ए हीरो, तेरे लिए मैं जिन्दगी ठुकरा सकता हूँ, यह सिगरेट क्या चीज है? ले, आचे तेरे लिए सिगरेट पीना बंद, और कुछ समाल के, गाड़ी की नीची आ जागा भाई, समाल के अरे, रुक यह क्या है? गाड़ी है साब? गाड़ी? यह कैसी गाड़ी है? इसकी सीट आ फ्लोरी का है? ताव दर असल यह गाड़ी नहीं है, यह तारीख हिंदुस्तान है तारीख हिंदुस्तान? जी साब, आपको यहाद एक जमाने में पेट्रोल चार उपलेटर हुआ करता था? उस जमाने मेरे अबबाने मुझे मकान नहीं दिया, यह गाड़ी दिया और का बेटा, सारी जिन्दकी इस गाड़ी में अराम से रहना यह क्या है? यह गाड़ी का हाण हिसा है तुम्हें पेट्रोल की बात कर रहा था तो साब पेट्रोल ऐसा मेंगा होने लगा, ऐसा मेंगा होने लगा कि खरीदना तो एक तरफ पेट्रोल पम के सामने से घुजरने की हमत नहीं रही मुझे तो मैं इसकी सीट और यह फ्लोरी निकाल दी और इसको दका मार के चलाने लिए मुझे तो तू कोई फ्रॉड लगता है जरा देके तुमने अपने बोलेट में क्या चिपा रखा है इंजन का इसका जब महेंगाई हिंदुस्तान के 90 क्रोड जनता को खा गई तो क्या मेरी गाड़ी छोटा से इंजन नहीं खा इस गाड़ी में सफर क्यों करते हो तुम पैदल क्यों नहीं चलते हैं विसे मैं पहाड़ी आदमी हूँ मैंने वहां सुना था कि शहर में पैदल चलने वालों के लिए कुछ जगा होती थी तो क्या नाम क्या था उस तब भूल गया मैं फूट पाथ हाँ भगवान आपका बला करें फूट पाथ है फूट पाथ नापकी कुछी शहर में थो नहीं नहीं ना उस फूट पाथ की जगा पर कई जोपड़े बने वें कई दुकाने बनी हुई है कोंचे लगे हुए कई बिकारी बैठी हुए है और बाकी जोगा बचती वामें सुपल्टी वालों ने ब लगता किसी ऐसे मुर्दे की कबर खुदी वे जो अभी तक पाइदाई नहीं हुआ है एक बार मैं वे उस खड़े में गिर गया तो मुझसे बड़ी वालों का उन्हें फिर खड़ा कोदा मुझे बाल निकालिया वनमें उसमें आज तक पड़ा वह होता अगर फिर कभी इस भी मिल ठीक हो लेकिन गवरों को क्या हुआ है ये क्यूं अधास बठा हुआ है अब आपी समझाईए मैं तो समझाते समझाते ठक गयी क्या वैटा क्या है किया बताओं खान बाबा मैं इतनी पढ़ाई करता हूँ, इतनी मेहनत करता हूँ, लेकिन उसके बाद भी सेकंड क्लास से पास होता हूँ और ये देखिए, भाईया के कप्स, मेडल्स, भाईया हमेशा फर्स्ट आते हैं, और मैं सेकंड क्लास रे पगले, ये सारी शेल, ट्रॉफी, इनामाद वगएरा, हीरो ने स्कूल में और कॉलिज में पाएं, मेरी बात याद रखना, जिंदगी इंतिहान लेती हैं, जो आदमी उस इंतिहान में फर्स्ट आता है, वो असली हीरो कहलाता है बाबा, मैंने NDF जोइन किया है, और ट्रेनिंग के लिए मैं आप के लाके मैं आने वाला हूँ कि मैं उन्हें पचीस हजार डूनेशन दूँगा, ऐसों की बात बिल्कुल मत करो, तुम जाओ यहां से, मैं बहुत इंपॉर्टन काम कर रहा हूँ फ्लीज डैड, देदो ना, बना मेरी नाक कर जाएगी नाक बचाना चाहते हो, येस डैड अब भूल, खेलेगा मेरे साथ, लेकिन यह ओफिस थे, या खेलेंगी किसे, अरे वो तु मुझ मत छोड़ दे, ये देख, ये गई फाइले, ये क्या दूसरी फाइल हा, ये ले, एक लेक नट पर्दा बंद कर दूँ, पर्दा है पर्दा, ये ले, बैज में ले, और ये किन अब में दूसरी क्यं, आप में अमघ. टाक किना गे leिए, इसमय रोगए.... मैंनम कुछ भी बोलो, आदमी तरक्की ऐसे ही नहीं करता, उसके पीछे तड़ी महनत और लगन होती है, अब अपने सिर्ट जी को ही देखिये न, सवेरे ग्यारा बज़े से एक बजने को आया, उस आदमी ने पानी तक नहीं पिया, सिर्ट काम, काम, काम. अरे भाई सुनिये जरा मालूम कीजिये न तीन बजगे हैं मुझे साब से बहुत आर्जेंट काम है अरे भीया मुझे नोकरे से निकल वाओगे क्या कितनी बार कहूं सहाब अंदर जरूरी काम कर रहे हैं काहब ने अभी तक खाना नहीं खाया नहीं मालकिन लाल बोर्ड लगा है सहाब अंदर जरूरी काम कर रहे हैं जरूरी काम मा भाया का है पता नहीं इरो भी सुबह से गाया भे मा कहिए जरूरी काम दोनों के पीश तो नहीं चल रहा मीता मैं इसको समझा रहा था कि टेबल टेलिस बॉल्ट का मैनुफेक्चर प्लास्टिक इंडस्ट्री मैं तो आफिस में बैटा अपना काम कर रहा था यह उन लुकापन आया और बोला कि डैडी टेबल टेलिस खेलोंगे बॉल भी यहीं लेकर आया था हीरो तु दुनिया का पहला बेटा है जो अपने बाप को बिगाड़ रहा है तेरे आते ही यह काम का छोड़कर खेल कुद में लग जाते हैं और आप आपको मैंने मना किया था ना यह सब करने के लिए पीटा यह घर नहीं आफिस है कोई आ गया तो छोड़ू ठीक है आज घर आईए फिर मजाचा खाती हूं चलो गारब फिरो अरे बुरा मत मानिया फंस गया था यह सब करना पड़ा तु मेरा बेटा है तु मेरा ल अब क्या करूं इस आउरत का जब दिखू कान से पकड़ लेती है कॉलर से उठा लेती है सोच रहा हूं इसके खिलाफ एला ने जंग का तु जंग कैसे देख तेरे को एक तजुरुबे की बात बताता हूं आदमी कभी औरत से नहीं लड़ सकता आगर अगर अपने घर में एक और आउरत आ जाए तो तेरी मा का ढटकर मुकाबला कर सकती है और घर में इसका मतलब है डैड आप इस उम्र में दूसरी शादी करेंगे उल्लू के पठे मैं अपनी नहीं तेरी थपड़खा तेरी शादी की बात कर रहा हूं किसकी मेरी आ देख वो दो हैं तेरी मा और गौरम और हम भी दो हैं अब अगर तेरी शादी हो जाती है तो हम तीन हो जाते है और फिर शादी के बाद हर साल तेरा बच्चा होगा और हमारी टीम बढ़ती जाएगी तेरा किसी लड़की से को चक्रवक कर रहा है कि नहीं आपके सामने उस लड़की का नाम लेते शरम आती है अच्छा कॉलेज के फंक्शन में मैं गाना गा कर उस लड़की का नाम ले लूँगा आप जाकर उस लड़की से बात कर लेना प्रॉमिस प्रॉमिस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर सुधार अच्छू मैंने कलेक सपना देखा मेरी बाहों मेथी रेखा मैंने कलेक सपना देखा मेरी बाहों मेथी रेखा मेरा दिल है कितना पाकत करता है बस ट्विंकल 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 देखा उसे तो नेंद न आई मैं हो करिश्मा का सादाई उसके पिना है मुश्किल जीना चंचल कम सिन शोख रवीना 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 वो है शम्मा मैं परवाना शी देवी का और मैं देवाना उद्गे लिए कब से हूं बावला कभी तो मिलेगी जो ही चावला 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 अर वो है शोला मैं हूरंगीला आग लगाती है उर्मीला आईश्वार्या मेरा चैन चुराए तपू सारी रात जगाए तपू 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 बोलना उसका ओन मो बोले बाले और वो है का जो उसकी तरा नहीं कोई तूजा लाखों में बस एक है पूजा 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 दुश्मिता रंभा ममता नहमा दे गई मुझको प्यार में सदमा शिल्पा ने दो मुझको मारा लुट गया आशिक में बेचारा शिल्पा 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 ना सुक ना सुक भूल सी डाली मुझके मरते है सो नाले कहता है मेरा दीवानापन बने की माधूरी मेरी दुलहन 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 तच हो जाए मेरे दुआए काशी परिया मुझे मिल जाए मैंने कलक सपना देखा मेरी माहों में ते रेखा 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 और प्यारी रेखा देखा देखा और सपना देखा मैंने कलक सपना देखा मैंने कलक सपना देखा त्विंकल, करिश्मा, रवीना, और्मिला, तब्बू, रेखा, माधुरी, श्री देवी, मम्ता इतनी सारी लड़कियों के साथ हीरो का चक्कर अब इन में से उसकी शादी करूं तो किस से? सर ये लड़किया नहीं है आप फिल्में तो देखते नहीं इसलिए आप इन्हें नहीं जानते इनकी शादी हिरो से हो ही नहीं सकती मेरा किसी लड़की के साथ कोई चक्कर नहीं ड़क तो ठीक है मैंने तेरे लिए एक बहुत अच्छी लड़की पसंद की है उना मेरे एक दोस्त हमें से बजाज उनकी बेटी सपना मैंने अपनी जिंदगी में इतनी खुबसर लड़की आज तक नहीं देखी ऐसा लगता भगवान ने बहुत फुर्सत से बनाया उसे संडे वाले दिन आपका मतलब यह है डाट के वो मम्मी से भी ज़्याजा अच्छी है मम्मी से अरे तेरी मम्मी तो कुछ भी नहीं है अच्छा अगर दोनों को साथ में खड़ा कर दिया जाए तो तेरी मा पानी भरेगी उसके सामने पानी मा मैं कहता था ना कि डाट के साथ इतना जगड़ा मत किया करो हो गया ना लफला क्या हुआ क्या हुआ आरे खुछ चलकर अपने कानों से सुन लो फिर आपको मालूम पड़ेगा खुपसूरत पड़ी लिखी चुंदर इरो अड़र पस यूँ समझ लो अगर वो इस घर में आ गई तो बहार ही बहार आ जाएगी खुशिया वे कर जाएगी मगर क्या वो मम्मी की तरह खाना पका सकती रच अले तेरी मम्मी को तो उबले हुए खाने के अलावा कुछ बनाना यह नहीं आता है और यह लड़की आहा अहा ऐसा खाना बनाती है कि खाने के साथ उंग्लियां चबा जाने को दिल करता है अच्छा आब बस यह समझ ले कि यह लड़की तेरी मम्मी से हर मामले में सौ गुना बहतर है पिर चाहे खाने का मामला हो या गाने का एक बार इस लड़की से शादी ह हो गई तो बस जिन्दगी सवर जाएगी जी रोज जिन्दगी है इसाथ आपके उपार नर्व गई है ना जो उसके साथ सवर जाएगी रहा जों मैं पूछती हूँ सारी जिन्द की सेवा करने का यही नाम दिया आपने मेरी सौतन को ला रहा है इस घर में सौतन तुम्हारी पागल हो गई हूँ क्या इसलिए हाथ में भाला लेकर आई हो अरे मैं तुम्हारी होने वाली बहु की तारीफ अरे छांसी गिरानी मैं हीरो की शादी की बात कर रहा था नालाएक ऐसा मजाग करते हैं तेरे दाड़ी ठीक ही क्या रहे है तुझे शादी कर ही लेनी चाहिएۗ मेरा भी अकीला पंदूर हो जाएगा बोल कब चलेगा लड़की देखने लड़की देखनी किया ज़रूरत है तो हर बार मुझे से बाजी जीत जाता है इस बार शायत लगा ले जीतूंगा मैं लडकी को देखते थे तेरे और रोश फास्टा नहीं हो गए तुर मेरा नाम भी अश्पारानन नहीं ऐसा करते अभी चलते रात तक पुना पहुंच जाएंगे चल अले गाड़ी क्यों रोक दिए रो तो घंटे से गाड़ी चला रहा हूं तो मैं चला हूं नहीं डाइड प्यास लगी है चलो कोल ड्रिंग्स लगे आता हूं तुम दोनों एक साथ गये तो सारी राप मेले में धमाल करोगे अरे अभी आते हैं दोला ना ही रो तू अकेले जा अर जल्दी वापस आना अचा जल्दी आना जल्दी आना आ रहाओन ना डैड जाल्दी आना आ रहाऊना डैड आ चार कूल डिंग्स देना 볶स sempre adventures पेस गया बूर्ट पोरीजीHow कि अब बच्जा साथ उधर तुरा क्लाइन थाले लाए तुम बच्जा साथ कि अभी तक मैं जाकर देखता हूं नहीं आप यहीं बैठिये वो आता ही होगा कर देखता है कि अब बच्जा तक मैं पते ही होगा य य य य व वो साथ कि अलता है कि अलता हो देरा पलता है कि अब बचलो से उपना कि अलता ढप्जा से तक मैं ए division bisa हो हो है अलता है अबने मुल्या बज्जाए गौरफ जी तरह जाकर तो देख इरो कर क्या रहा है अबने वहाँ घबराओ नहीं, एरों को कुछ नहीं होगा उसे कुछ हो ही नहीं सकता Mr. Anand का रूफ दैड का क्या रखना है हमेशा खुश रखना होने दैड दैड में जा रहा हूं दैड गुद्बाई दैड अ अ अशाए अशाए हाँ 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 है कि एक मैं और वेसा कि बाइमानी क्यों तुन्हें में साथ कि सारी जिन बइमानी करता रहा लेकिन कि अरे कुछ नहीं कहा तुझे लिए यह क्या किया तुन्हें अब मेरे साहत कि पुझे चोड़कर चला गया यहां भी पस आना चाहता था और उस पापशा आना चाहता था वहां तो मुझे पस आने दिया होता जो चला गया मुझे चोड़कर कर दो जा को रहा है नहीं माँ मैं डाड़ी को ऐसे रोतो है नहीं दे सकता है रो लेने दे मैंने तो सिर्फ अपना बेटा और तुने अपना भाई खोया है अगर इनकी तो सारी दुनिया ही लुट गई सर यह कुछ कागजात पर आपके दस्तगत करवाने हैं यह लिजिस सर आज पूरा एक महिना हो गया आप आफिस नहीं आए तब यह ठीक नहीं है सुधिर यह क्या सर आपने कागजात पड़े तक नहीं आज तक आपने बिना पड़े कभी दस्तकत नहीं किये ठीक है सुधिर तो मेरे भरों से क्या आदमी हो और फिर दोखा दे कर कोई क्या ले जाएगा मेरी दौलत ना किस काम किये सारी दौलत मेरे बेटे को नहीं बचा सकी अच्छा सर चलता हो सुनिये कुछ दिनों से लग रहा है आप कुछ जादा सिग्रेट पीने लगे हैं नहीं पिऊंगा तो क्या होगा कोई साल और जीऊंगा जीऊंगा जीऊंगे तो किसके लिए जिसके लिए जीता था वो तो हमेशा के लिए छोड़कर चला गया मुझे जा रहा है गौरफ मां यह सब क्या हो गया अगर भगवान को मारना ही था तो मुझे क्यों नहीं मार दिया भला मेरे मरने से किसी को क्या फर्क पड़ता मगर बगर भाया भाया तो डैडी की जिद्दगी थे मां भाया की जगह मैं क्यों नहीं मर गया नहीं बेटा ऐसा मत कहें हिम्मत रख भगवान सब ठीक कर देगा मा तो भगवान पर बहुत फुश्वास करती है ना तो उन से प्रात्मा करना क्या अब मैं डैडी के सामने तब ही आऊ जब मैं सिंदगी में कुछ बंच आऊ इसलिए मैं यहां आया हूँ कुछ पनने के लिए मुझे अपनी मा की उमीदों पर पूरी धर से उतर ना है अपने टैडी के पुछी हुए चेरे पर मुस्कराट वापस लानी है और तुम मेरे लिए एक रुकावट हो बहुत प्यार करती हो ना तुम मसे तो एक बात सुन लो अगर आज के बात को मेरे सामने आई तो मैं अपनी चांद दे दूँगा खुद खुशी कर लूगा मैं अप्रिक हैं पापस अप्तान जी कपाजी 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 बेटी, बहुत अच्छा किया जो तु इसे मेरे घर में ले आई जजा, जजा इनका हाथ तो बोटन हो गया है जीवाने पनी का नशा सारी उम्र ना उत्रे दिवाने पनी का नशा सारी उम्र ना उत्रे वफा की बंदगी में अपनी जिन्दगी गुजरे जीवाने दिल की तडप कुछ तो तेरे काम आए बेटी, अब वो खत्रे से बिलकुल बाहर है साच चाचा सारी रात तु जागती रही है अब जा, कुछ देर के लिए तू भी सोजा नहीं चाचा, अब हम चलते हैं उनने हमें अपने साबने आने से बना किया है हम यहाद देखेंगे तना जाने गुज्से में क्या घर बैठेंगे बस, उन्हें यह न बताना कि तुपान से बचाकर हम उन्हें यह लाए मेटा, होशा आ गया तुम्हें लो, यह गरम दूद पी लो मेरी चान बचाकर आपने मुझ पर बहुत बड़ा आइसान किया है मैंने तुम्हें इस घर में सिर्फ पना दिये बेटे जान तो किसी और ने बचाई है मैंने तु तुझे पहले ही कहा था बेटा कि मैं पैसे का नहीं प्यार का सौदा करती हूं उसे मैं अपनी चुन्नी कभी न बेचूं जिसके दिल में प्यार न हो अब मेरे दिल में प्यार है बहुत सारा प्यार फिर तु इसका सुबूत दे दे कि तु उस लड़की से प्यार करे है हाई राव सबूत मिल गया दादी मा या और दू मेरे भूं मेरे सल भूं मेरे सल भूं जब राव लुटें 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 इश्क में मेरे रब्बा जाने मैं क्या कर जा तुझसे प्यार ना करता तो शायद में मर जाता तुझसे प्यार ना करता तो शायद में मर जाता तुझसे प्यार ना करती तो शायद में मर जाता तुझसे प्यार ना करती तो शायद में मर जाती प्यार ना करती तो तेरे ले पागन दीवाने मैं किसने दीवाने थी तुझ तो अपना बालिया था दुनिया से बेडाई थी मैं तो था इक तोरा तागस तु मेरी फेम कहानी थी सांसों में तेरी क्यास चुपी थी तु मेरी जिंदगानी थी तेरे बिना जीना नहीं तेरे बिना जीना नहीं इश्क में मेरे रब्ब जाने मैं क्या कर जा तुझ से प्यार ना करता तो शायद मैं मर जाता तुझ से प्यार ना करता तो शायद मैं मर जाता आप जाता ओट जाता ना करता जाता तुझ से प्याता ना करता तुझ से थी करती थी हादों में खुई रहती थी खुद से बाती करती थी तेरे सिवा मेरे होटों पे और किसी का नाम न था ठिक बेचैनी सी रहती थी मुझे को कहीं आरांग था तु है जहाने हो वही तु है जहाने हो वही इश्क में मेरे रब्बा जाने मैं क्या कर जाता तुझसे प्यार न करता तो शायद मैं मर जाता तुझसे प्यार न करता तो शायद मैं मर जाता तुझसे प्यार न करता तुझसे प्यार न करता चिटको चिटको कप्तां जिस है कुछ कहने की जरुतने सनम तेरा डुपट्टा सब कुछ बता रहा है यह बता बुआ के कोई चिट्टी विट्टी तो नहीं आ यहां अगर चिट्टी आती तो पोज बाबु के पीछे गाओं के सारे कुट्टे ना छोड़ देता बुआ अरे सनम बेटी तु कहीं जा रहे थी क्या हाँ हाँ बुआ वो वो क्या है वो अरे क्या हो गया तुझे अब क्या बता है बुआ गडबल हो गई अच्छा वह तुम यहां मिलने आगे वरना सनम तो तुमारी पास आरी थी सब ठीक तो है ना बाकी तो सब ठीक है मगर मामा जी पागल हो गए क्या हाँ बैकी बैकी बाते करने लगे अब देखो ना सनम अभी अभी तुमसे मिली ना मगर उन्हें लगेगा कि पिछले चार दिनों से शनम तुमारी पास थी नहीं बहुत खतानाग दोरे पड़ते उन्हें उंची आवाद तो सुनी ने सकते काटने को दोरते हे राम अरे क्या होगे छुटकू ऐसे क्यों भाग रहा है पागल कुटे पिछे लगें क्या नए मामा बुआ फुलुआ हाँ मामा जी बुआ पागल होगे क्या अजीब बैकी बैकी बाते करती अब तुम बताओ पिछले चार दिनों सनम उन्हें के पास थी ना मुआ मर्गट जरूर कोई गलत जड़ी बुटी खाए अरे भाप्रें क्या हुआ वह आ गई उच्छी आवाज में बात मत कर बत खतानाक दोरे परते है उन्हें उच्छी आवाज से सुनी नहीं सकती और काटने मुदोरती है माम्क, बारी होगा। फ्हीत, भा किहां आवाजा लुटी आवाझे! कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं मरगट, पिछले चार दिनों से सनम मेरे ही पॉस्तिया मुझे मालूम है, सनम तुझे आप यापी गाहों में मिली है चलो, बला टल गई प्यार, मौबबत एक नेक जज़मा है बिटा तेरी जिन्दगी में सनम की कमी थी, वह भी आ गई अब देखना तेरी जिन्दगी बदलाव भी आ जाएगा अच्छा, अब हम चलते हैं कुछ ही दिर में पूल भी बंद हो जाएगा फेरो सनम, थोड़ देर और रुक जाओ जिन्दगी के ही तु कुछ पले जो मैं जीता हूँ हमारा पस चले कप्तान जी, तुम सारी जिन्दगी तुम्हारे सामने बैठे बैठे कुजारते अगर क्या करें, सूरज भी अपने वक्त पे डूबने चलाता है अपने वक्त पे नहीं, अपने वक्त से बहुत पहले जब तुम पास होती हो सनम, तो वक्त कितने जल्दी कुसर चाता है और जब तुम नहीं होती हो, तो वक्त काटे नहीं करता जाओ सनम, इन आखों को कल पी तमार अंतजार लेगा आखों में नी देना दिल में करा मुहाब भी क्या चीज होती है यार कभी बेखुदी तो कभी इंतजार मुहाब भी क्या चीज होती है यार जर्द उठे कास जगे याद सताए कोई सदा शाम उ सहर पास बुलाए तर्द उठे क्यास जगे याद सताए कोई सदा शाम उ सहर पास बुलाए तुम रात धले धूप खिले आए सवेरा चाहतों के आशिया में दिल का वसेरा बेकरारी है जाने क्यूं सनम आख है खुणी नींद में हम हर घड़ी है दिल पे के सा ये खुआ आखों में नींदे न दिल में अरा आखों में नींदे न दिल में अरा मुहाबात क्या चीज होती है याद वहाबात क्या चीज होती है याद मैं तो तुझे एक भी पल भोल न पाओ जाने वखा पास तेरे दोर के आओ मैं तो तुझे एक भी पल भोल न पाओ जाने वखा पास तेरे दोर के आओ तु जो कहे रस में सभी तोड़ दू सनम तेरे लिए जोनो जाहा छोड़ दू सनम कैसे कटेगी उम्र तेरे दिन क्या जिद्धी में होता है एक बात आँखों में नीदे न दिल में करा मुहाबा भी क्या चीज होती है या कभी में खुदी तो कभी इंत्जा मुहाबा भी क्या चीज होती है या मुहाबा भी क्या चीज होती है या मुहाबा भी क्या चीज होती है तुम कहना चाहते हो कि अंगारा जूर बोल रहा है अरे उसने खुद अपनी आखों से तुम्हारी भांजी को उस पोजी लड़के के साथ आज मिचोनी खिलते हुए कहा ने कल मिलेंगे अब जाने दो वादा वादा वो समझ जाए इसी में तेरी और उसकी भालाई है साथ दिन के अंदर अंदर काओं के किसी भी छोकरे के साथ उसका प्याहरा चाहतो और जब तक प्याहरा हो जाए वो पुल के उस पार नहीं जाएगी और नाय उस वाजी से मिलेगी तो मिल सकती है इस यह कि हम से कटकर अलगना चाहते हैं वह उसी दोना जाथी है हम अंदुस्तान से अलग होकर अपनी अजादी चाहते हैं अज़स्तान से ऑलग होकर आजदी का सपना तो आप एक मुद्द से अब देख रहे हैं मगर उससने का अंजाम क्या हो भी देख रहे हैं आप गली और घुचों में आपके अपनों की लाशें लावा इस लाशों की तरह तर बितर पड़ी रहती है और कितनी लाशे गिरेंगी और कितनी मौते होंगी जदा बच्चे की पड़ाइश का दर्द तो मां खुशी-खुशी सह जाती है मगर उसकी मौत का दर्द उसका कलेचा फड़ ज़ता है वो नहीं से सकती पीचे दस साल में कितना बदलाव अगया अपने सिलाखे में कभी देखा आपने वो खेज जहां कभी कुलाब के फूल उगा करते थे आज वहां खून के धबे नज़र आ रहे हैं गरेबों के बास खाने को रोटी नहीं वो भी सपनों की रोटी खा रहे हैं एक पैसे की आंदेनी नहीं है टूरिस्टों का आना बंद हो गया है कभी विद्यार्थियों को देखा स्कूल कालेज की बच्चों को किताबे छोड़कर बंदू की उठा लिए सबने अरे क्या भ दूकर है। घेश के साथ कदम से कदम मिला कर चलिये तभी हम वेकावे में आकर कुछ लोगों के वैकावे में आकर अपनी धर्ती माह का सौधा मत कीजिए अपनी धरती माँ को सौदा मत कीजिए साथ एक बात और साथ मैंने गोरो की माँ को अपनी बहन का है गोरो मेरा बच्चा है सनम गोरो की है दुनिया की कोई ताका दोनों को जुदा नहीं कर सकती है गोरो तभी सनम को यहां से लेकर जाएगा जब आप सनम को दोली में बिठाकर दोनों की तरह आप में बेटी की तरह पुल के उस पार में कराएगे यह आपको करना होगा याद रुखिएगा क्या सोच रहे हो दादा आज खान बहुत बड़ी बात बोलके गया है आज उसकी बात सीधे दिल को लगी है कप्तान जी बेटा जाओ अपने माबाप की इजाज़त लेकर आओ अगर वो हाँ कहें तो हम वादा करते हैं कि सनम की डोली पुल के उस पार हम लाएगे पुल के उस पार हमारा सारा असला तबा हुआ है तुम लोग उसे आज रात ही निकालो मैं चाहता हूँ इसी हफ़ते इस देश के कोने कोने में हमारे अध्यार पहुंच जाएं तो इन बेवाकूफों के रीती रिवाजों और परमपराओं से हम जो फार्दा उठा रहे थे वो हम नहीं उठा सकेंगे मेरा बरसों का सपना और सालों की मेनत बेकार हो जाएगी और ऐसा मैं कभी नहीं होने दूगा इसलिए जो भी करना है आज रात ही करना है यो और अरेस्ट तुम्हारे लिए बहुत ही बुरी ख़बर है गाराओ सीमा पार के दुस्मानों ने धरकपुर पर कपजा करके पुल पर डाइनामाइट लगा दिया है गाउवालों के साथ में सनम भी उनके कबजे पर है दुस्मनों ने धमकी दिया कि अगर जनरल के भाई शेरा और उसके माल को छोड़ा नहीं गया तो धनकपुर गाउं के किसी भी आदमी को जिंदा नहीं चोड़ेंगे यह करे जनरल जब कुछ जिंदा बच्चे गाई नहीं तो हम आजादी किसे देलाएंगे उसकी कुछ तो सजा मिलेगी न तुझे थी का तुने जनरल अरे मुझ जैसे गड़ार को सजा मिलने ही चाहीं मगड़ जनरल अंगारा वो है जो खुद तो जलता है लेकिन दूसरे को अपने साथ में जला देता है तो मैं तेरे हाथ कार दूगा अरे छोड़ो भाई माम नमक अराम उसादे मत पारो मेरे बच्चे को छोड़ दो उसे आज से हरोस एक लाश तेरी सरकार को भेजूगा देखता हूँ वो कब तक मेरे भाई को नहीं छोटे सबसे पहली लाश किसकी होगी जानता है दोन्चूट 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 साथने गावाले डोन्चूट कैसेट इसमें उनका कोई पैगाम होगा भारत के मजबूत और बादर सपाईयो अगर मेरे भाई को नहीं छोड़ा गया तो बात खून भैखा अगर मेरे शर्ते नहीं मानी गई तो इसी तरह से हर रोज एक लाश पेजूगा आज शाम जिसकी लाश आएगी उसका चेहरा भ कि तुम वहाँ हो की नहीं अगर हो तो मरने से पहले अपने सनम का आखरी सलम कबूल कर लो हमें बस एक ही दुख है के काश मौत आने से पहले एक बार तुमारी सुरुत एक पाते है मेजे खान ये लीजिए शेरा के रिहाई के ओर्डर्स मैंने कहा था ना तुम लोगों से के तूफान को सलागों के पीचे काईद नहीं किया जा सकता अरे तुम लोग क्या सजाद हो गयों मुझे तुम हिंदुस्तानियों की बुजदिली को मैं अच्छी तरह जानता हूं तुम लोग सिर्फ बड़ी-बड़ी बाते करते हो मेरा जानता है आइनक अट ने कुछ नहीं पिगार साद हुए अट को लोग कोई कुछ नहीं पिगार साथिक हो अरे रहा ख़ोरा थायो बड़ुद शाल कि परते ही, खभ़ोरा को अभ़ोरा हूआ, बड़ा हुआ इनस मेरे देश्पे कव्जा मेरे बड़ा जाता है यह मेरे देश के कुपले करना चाहता है अगा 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 शेरा मर चुका है यह खबर जेनरल को मिलते ही वो धनकपूर को अबरबाद कर देगा सनम का क्या होगा गौरव बचाएगा ना उसे गौरव एक निशान तो वो ठीक से लगा नहीं सकता वो क्या बचाएगा सनम को जासोच रहो गौरव यारे एक बार मैंने का था कि जिंदगी अम्तियान लेती है आज जिंदगी तुभाराई इम्तियान ले रही है यही जिंदगी एक मवचे हर इनसान को देती है कुछ करके दिखाने का, तुम्हारी जबान में हीरो बनने का, आज जिंदगी तुम्हें हीरो बनने का मौका दे रही है, वहां तुम्हारी सनम मापसी हुई है, तुम्हें जाकर सनम को बचाना होगा और सिर्फ सनम को नहीं, उन दुश्मनों के चुंगल में जो हमारे हिंदो कि पूश्मनों को बता दो क्या में हिंदुस्तानिया इंसा के पुजारी जरूर है अगर बुश्दिल नहीं है जर्पोग नहीं है हमारे भी खून में जंक करने की भावना है हमारे भी खून में बारु भरा हुआ है जाओ सनम, इस तरह उदास मत हो, मेरा दिल कहता है, हमें बचाने कोई आए ना आए, मगर कप्तान जी जरूर आएंगी भाया, आज मेरी मदद करना भाया, आज सनम की जिंदगी का सवाल है, मैं अपनी सनम को बचाने चाह रहा हूँ क्या करना गए यह आपने क्या किया बाई साफ क्या किया आप अच्छी तरह जानते हैं कि नरेन के बाद गौरव हमारे जीने का आख नहीं सहा रहा है आपा मेरा यकीम मानो मैंनों से नहीं बेजा मैं कुछ नहीं जानती अगर गौरव को कुछ हो गया तो आज के बाद कोई बहन किसी भाई पर विश्वास नहीं करेगी मेजर साहब मीता की बातों का बुरा मत मानियेगा बेटे को खोने की डर से अपने होश में नहीं है मा है वैसे गौरव जिस जंग में गया है उस जंग में अगर वो शहीद भी हो गया तो यह हमारे लिए फक्र की बात हो गई सब्के शामना मा तरफ वने सुचना सुपला मदयर जिवर तो यह हमारे उस जंग में अगर वने सुपला मा तरफ वो झीज़ जड़ थार जादा है कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो मैंने, तुम हिंदुस्तानियों को हामेशा अपना दुश्मन समझा, आज तूने मेरी जान बचाई कौन सा ऐसा घर है जिसमें भाईयों के भी जगड़ा नहीं होता, लेकिन जब बेगाने उस घर पर हमला करते हैं, तो भाईय अपनी दुश्मनी भूल कर उसका सामना करते हैं, माना कि हमारे बीच शिकायते हैं, लेकिन हम है तो भाईय न, इसी धरती के बेटे हैं, जनरल को ख हो हुष ! कर दो कर दो कर दो और खखार भाई कर दो हुआ हुआए तुकड़े करने चाहें तुने अइंसा का सबक सिहने वाली इस मिट्टी पर खून की होली खिला चाहें तुने जुक लुक लुका मांऔची ओुका मुएशी जुके अ वो, हुआ दो विए आरे दो डैड, तू जानता हिरो कौन होता है जो अपना नाम रोशन करे मैं अपने माबाब का नाम रोशन करें और अपने देश का नाम रोशन करें I'm proud of you. शाबाज